आंखों को फड़काने वाली गणेश जी वंदना बुधवार की विशेषता। कई साल पहले की बात है, एक गांव में एक बुधवार को एक अद्भुत गणेश मूर्ति की प्रतिष्ठा की गई। यह मूर्ति विशेष रूप से अपनी आंखों की वजह से प्रसिद्ध थी। वह ऐसी शक्ति रखती थी कि जब भी कोई व्यक्ति गणेश जी की आंखों को देखता था, उसकी आंखों की फड़कन हो जाती थी। यह अद्वितीय गुण लोगों को आकर्षित करता था और उनका विश्वास बढ़ाता था कि गणेश जी अपनी आंखों के माध्यम से अपने भक्तों की प्रतिष्ठा करते हैं। एक बार गांव के एक युवक को इस मूर्ति की आश्चर्यजनक शक्ति के बारे में सुनकर बहुत उत्साह हुआ। उसने सोचा कि यह गणेश जी की कृपा का चमत्कार हो सकता है। वह रोजाना बुधवार को मंदिर में जाकर गणेश जी की पूजा करने लगा। उसकी आंखों में विश्वास और भक्ति की आग जली रहती थी। धीरे धीरे समय बीतता गया और उसके साथ साथ उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती गईं। वह धन, सुख, समृद्धि और सफलता से भरपूर हो गया। उसका विश्वास और भक्ति उसे गणेश जी के आशीर्वाद के लिए सदैव प्रेरित करते थे। उसने अपने जीवन को उज्ज्वलता और संतोष से भर दिया था। इस कथा से हमें यह शिक्षा मिलती है कि गणेश जी के प्रति पूरा श्रद्धा और आदर रखने से हमारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। गणेश जी हमेशा हमारे पास रहते हैं और हमेशा हमारी उपेक्षा करते हैं। उन्हें विशेष रूप से बुधवार के दिन याद करना चाहिए, क्योंकि यह दिन उनकी विशेषता और आशीर्वाद को बढ़ाता है। गणेश जी की पूजा और आराधना से हमें समृद्धि, सफलता और सुख की प्राप्ति होती है।